Hello dear students, welcome back to my study mate Delhi channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम समझने वाले हैं आकलन कार्यपत्रक 11 को, यानी कि assessment worksheet 11, जो कि class 10 के सामाजिक विज्ञान के बच्चों के लिए दिनांक 17 नवंबर 2021 के लिए शेड्यूल किया गया है। और तो वीडियो शुरू करने से पहले बच्चों बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए बच्चों, जो असेसमेंट होते हैं आपको खुद करने होते हैं। अगर आपसे नहीं हो पाता है या कुछ क्वेश्चन के आंसर आप नहीं समझ पाते हैं तो ही आप इस वीडियो का सहारा लें। तो आइए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से टूटी हुई बेड़ियाँ किसका प्रतीक थी? जो टूटी हुई बेड़ियाँ थी वो क्या दर्शाती थी? ऑप्शन है ए मुकाबले की तैयारी, बी बहादुरी, सी जर्मन साम्राज्य और डी आज़ादी मिलना। तो जो टूटी हुई बेड़ियाँ थी वो दर्शाती थी आज़ादी को, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही होगा, आज़ादी मिलना। क्लियर है। और नेक्स्ट है, सरिता एक अधिवक्ता है, यानी कि वकील है, एडवोकेट है। बताइए वह अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में काम करती है? ठीक है बेटा, तो इसमें देखिए ऑप्शन है प्राथमिक क्षेत्रक, बी द्वितीय क्षेत्रक, तीसरा है तृतीय क्षेत्रक और चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए जो ये अधिवक्ता है यानी कि सर्वेंट है, ये मतलब सेवा क्षेत्र में है, तो ये तृतीय क्षेत्रक के उदाहरण में आ जाएगा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मोटे अनाज का उदाहरण नहीं है? यहाँ पे बताना है कौन सा मोटे अनाज का उदाहरण नहीं है। तो ऑप्शन ए है बाजरा, बी है ज्वार, सी है रागी और डी है गेहूँ। तो जो मोटा अनाज है उसका जो उदाहरण देखिए, बाजरा भी मोटा अनाज है, ज्वार भी मोटा है और रागी भी मोटा अनाज है। यहाँ पे जो आपको बताना है कि कौन सा नहीं है, तो गेहूँ जो है मोटा अनाज नहीं है, तो ऐसे में गेहूँ जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। और चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा देश साथ आकर संघ बनाने का उदाहरण है? ठीक है, देखिए दो प्रकार से संघ बने, एक साथ लेकर मतलब सबको साथ लेकर, और एक होता है साथ आकर। जो साथ आकर बनाते हैं वे सभी देश स्वतंत्र होते हैं, वह खुद की इच्छा से जो है आते हैं, एक साथ मिलते हैं और संघ बनाते हैं। तो इस प्रकार का कौन सा देश है? तो देखिए ऑप्शन है भारत, बी है बेल्जियम, सी है ऑस्ट्रेलिया और डी है स्पेन। तो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, यह बिल्कुल सही है। यहाँ पे क्या हुआ था कि साथ मतलब आकर जो है संघ बना था, और इसका एक और उदाहरण है साथ आकर जो है यूएसए। ठीक है, तो वहाँ पे भी ऐसा ही हुआ था। और जो पांचवा प्रश्न है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी कि मनरेगा 2005 में सुनिश्चित किया गया है। मतलब क्या सुनिश्चित किया गया है? तो इसमें ए है वर्ष में कम से कम 100 दिन का रोजगार, बी है वर्ष में कम से कम 200 दिन का रोजगार, सी है वर्ष में कम से कम 300 दिन का रोजगार और डी है वर्ष में कम से कम 250 दिनों का रोजगार। तो बच्चों जो यहाँ यहाँ पे ए ऑप्शन है, जो मनरेगा है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना, जो कि 2005 में लागू हुआ था, तो इसके तहत यह है कि वर्ष में कम से कम 100 दिन का काम जरूर मिलेगा। और जो छठा प्रश्न है, तो देखिए यहाँ पे ए ऑप्शन सही है। जो छठा प्रश्न है, भारत में राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार किस सरकार को है? तो राज्य सूची की बात होती है, देखिए जो संघ सूची होती है उस पर केंद्र सरकार बनाती है, जो राज्य सूची है उस पर राज्य सरकार बनाती है। तो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है ये सही हो जाएगा, राज्य सरकार। अगर यहीं पर समवर्ती सूची की बात होती तो वहाँ पर केंद्र और राज्य सरकार दोनों हो जाता। और सातवां प्रश्न है, एक ऐसा राजनैतिक दर्शन जो परंपरा, स्थापित संस्थानों और रिवाजों पर जोर देता है और तेज बदलावों की बजाय क्रमिक और धीरे-धीरे विकास को प्राथमिकता देता है, वो कहलाता है। देखिए जो जैसी परंपरा चली आ रही है उन्हीं परंपराओं को मानते हैं, उन्हीं रीति रिवाजों पर जोर देते हैं और जो तेज बदलाव होते हैं उनकी बजाय वो धीमे बदलाव को प्रोत्साहित देते हैं, प्राथमिकता देते हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं उसको बताना है कि किस में आएगा। तो ए ऑप्शन है रूढ़िवाद, बी है उदारवाद, सी है यथार्थवाद और डी है नव उदारवाद। तो देखिए जो परंपराओं की बात करते हैं, पुराने रीति रिवाजों की बात करते हैं और उन्हीं पे जोर देते हैं, तो वो सारी चीज़ें रूढ़िवाद के अंतर्गत आती हैं। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्लियर है बच्चों? अब आठवां जो प्रश्न है वो है, वे संसाधन जिनका सर्वेक्षण किया जा चुका है और उनके उपयोग की गुणवत्ता और मात्रा निर्धारित की जा चुकी है कहलाते हैं। मतलब सब कुछ हो चुका है, बिल्कुल हर उनकी गुणवत्ता चेक हो चुकी है, मात्रा निर्धारित हो गया है, तो ये किसके अंतर्गत आएंगे ऐसे संसाधन, ऐसे रिसोर्सेज? तो देखिए ए ऑप्शन है अजैव संसाधन, बी है संभावित संसाधन, डी अनवीकरणीय संसाधन और डी है विकसित संसाधन। तो देखिए जो विकसित संसाधन होते हैं उनका सर्वेक्षण यानी कि उनकी जांच हो चुकी होती है, उनकी गुणवत्ता पता होती है, उनकी मात्रा भी निर्धारित होती है। तो ये सब कुछ विकसित संसाधन के अंतर्गत आते हैं, यानी कि डेवलप रिसोर्सेज के अंतर्गत। यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही होगा। क्लियर है? और नौवां प्रश्न है, नीचे दिए गए प्रश्न में दो प्राकलन दिए गए हैं, एक संकल्पना स और दूसरा कारण क। कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। तो संकल्पना क्या क्या है? संकल्पना है श्रीलंका में तमिल अलगाव महसूस कर रहे थे। तो देखिए बच्चों, जो तमिल थे वहाँ पे दो थे ना, तमिल और सिंहल। तो जो सिंहली थे वो ज़्यादा थे, तमिल की संख्या कम थी, तो वो अपने आप को अलगाव महसूस कर रहे थे। ये बिल्कुल सही बात है। और इसका कारण है श्रीलंका में सिंहली भाषी लोगों को सरकारी नौकरियों में प्राथमिकता प्रदान की गई। तो देखिए, जो भी वहाँ नौकरियाँ होती थी, निकलती थी, तो उसमें जो सिंहली भाषी थे उनको प्राथमिकता दी जा रही थी और इसी वजह से जो है तमिल जो थे, तमिल भाषी जो थे, वे अपने आप को अलग महसूस कर रहे थे। तो ये देखिए दोनों सही है और सही व्याख्या भी कर रहा है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। संकल्पना स और कारण आर दोनों सही है और कारण संकल्पना की सही व्याख्या करता है। क्लियर है? और लास्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, सही मिलान की पहचान कीजिए। तो आप, आपको इसमें देखना है कौन सा सही मिलान हुआ है। तो देखिए ए ऑप्शन है सार्वजनिक क्षेत्र, तो यहाँ पे देखिए उसके आगे लिखा है अमेजन। तो अमेजन जो है सार्वजनिक यानी कि सरकारी नहीं है, यह प्राइवेट है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा है सार्वजनिक क्षेत्र में टाटा पावर, तो देखिए जो टाटा कंपनी है ये भी प्राइवेट कंपनी है, तो ऐसे में ये भी सही मिलान नहीं है। सार्वजनिक क्षेत्र के आगे दिया है रिलायंस, देखिए रिलायंस भी क्या है, प्राइवेट है, इसलिए ये भी सही नहीं होगा। और देखिए डी है सार्वजनिक क्षेत्र, आगे है भारत पेट्रोलियम, तो भारत पेट्रोलियम जो है सार्वजनिक क्षेत्र है, इसका, इस पर जो है सरकार का नियंत्रण है, तो ऐसे में डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ डी ऑप्शन को आपको गोला करना है। तो इस तरीके से ये असेसमेंट आपका पूरा होता है। I hope video आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर कोई आपके क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चन ज़रूर लिखें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.